हेलो दोस्तों, आज हम लोग दो अलग इक्वेशन को साइमल्टेनियसली सॉल्व करेंगे, जहाँ पे नीचे x और y है। अभी तक आप लोगों ने देखा रहेगा ऊपर x और y रहता है और उसको साइमल्टेनियसली सॉल्व करना बहुत ही इजी होता है। बट अब यहाँ पे इसे कैसे सॉल्व करेंगे, पूरी वीडियो एंड तक देखना, आप जरूर सीख जाएँगे।
September we met.
तो चलिए देखिए अब ये कैसे आया। तो अब मैं यहाँ पे पहले तो क्या कर रहा हूँ, मैं यहाँ पे वन बाय एक्स को पुट करूँगा ए और वन बाय वाई को बी पुट करूँगा, ठीक है। चलिए एक सिंपल ऐसा कर लेंगे, वन बाय एक्स को ए, वन बाय वाई को बी। तो यहाँ पे जो ये इक्वेशन हो जाएगी वो क्या हो जाएगी, वो हो जाएगी two A minus three B equal to fifteen और ये वाली हो जाएगी eight A plus five B equal to seventy seven, ठीक है। तो अब देखना, अब मैं क्या करता हूँ, हम लोगों ने क्या बोला था, दोनों इक्वेशन को एक साथ एक साथ लिख देने का। ये पहली इक्वेशन है और ये दूसरी इक्वेशन है, ठीक है। हमने क्या बोला था यहाँ पे, हमें या तो ये दोनों को सेम करना है या तो ये दोनों को सेम करना है, ठीक है। तो मैं इसको इजीली सेम कर सकता हूँ इसके साथ मल्टीप्लाई बाय फोर करके। तो यहाँ पे मैं बोलूंगा multiply multiply equation one by four कर दूंगा। तो देखो यह जो आपकी पहली वाली इक्वेशन है वो क्या हो जाएगी, एट ए, फोर से मल्टीप्लाई होने के बाद फिर फोर इंटू थ्री कितना हो जाएगा, ट्वेल्व बी, और फोर इंटू दिस कितना हो जाएगा, सिक्सटी। तो ये आपकी इक्वेशन थर्ड ले लेते हैं। अब यहाँ पे सेम मैं आपकी इक्वेशन ले लेता हूँ सेकंड वाली, ठीक है। अब मैं क्या बोलूंगा, इन दोनों को माइनस करूंगा। माइनस सिखाते टाइम मैंने आपको बताया था क्या होता है, साइन चेंज हो जाता है। तो यहाँ पे प्लस है तो वो माइनस हो जाएगा और ये वाला पार्ट माइनस हो जाएगा, ठीक है। अगर आपको नहीं पता तो यहाँ पे देख लीजिए, ए प्लस बी और माइनस ए माइनस बी कर रहा हूँ, ठीक है। तो जब भी ये रहता है तो इसमें क्या होता है, ए प्लस बी हो जाता है, ये माइनस बी हो जाएगा और ये माइनस माइनस प्लस बी हो जाएगा। तो देखो जब भी माइनस करते हैं तो दूसरा वाला पार्ट हमारा साइन चेंज कर देता है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, eight A minus eight A zero A. अब यहाँ पे माइनस ट्वेल्व बी और माइनस फाइव बी कितना हो जाएगा, माइनस सेवनटीन बी, और यहाँ पे सिक्सटी माइनस सेवेंटी सेवन तो माइनस सेवनटीन हो जाएगा। ताकि यहाँ पे मेरी बी की वैल्यू क्या हो जाएगी, minus seventeen divide by minus seventeen, तो बी कितना हो गया मेरा, वन हो गया, ठीक है। बहुत सिंपल था अभी तक। अब जब बी वन मिल गया तो मैंने क्या, अब हमने क्या किया था, कोई भी दोनों इक्वेशन में से कोई एक इक्वेशन को ले लो। तो जैसे मैंने पहली वाली इक्वेशन को ले लिया, ठीक है, तो ये मेरी पहली वाली इक्वेशन है। अब यहाँ पे मैं क्या करूंगा, यहाँ पे मैं करूंगा put b equal to one, क्योंकि देखो हमें बी बी वन आया, तो ये हो जाएगा two A three one, three times of one, और ये हो जाएगा पंद्रह, तो टू ए ये कितना हो जाएगा पंद्रह, यहाँ पे आके कितना हो जाएगा प्लस थ्री हो जाएगा, तो ये टू ए कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा अठारह, मतलब ए की वैल्यू क्या हो जाएगी अठारह बाय दो, मतलब ये हो जाएगा ए की वैल्यू नाइन हो जाएगी, ठीक है। अब जब हमने स्टार्टिंग में क्या किया था, हमने ए को क्या लिया था वन बाय एक्स और बी को क्या लिया था वन बाय वाई, तो यहाँ पे सेम चीज करेंगे, ए जो कि हमारा नाइन है बट वो था क्या? वन बाय एक्स, मतलब एक्स की वैल्यू क्या होगी? देखो अब जब इसको उल्टा कर दोगे ना तो ये भी क्या हो जाएगा, वन बाय नाइन हो जाएगा। तो ये हमारी एक्स की वैल्यू हो गई एंड बी क्या था हमारा वन था, मतलब वन बाय वाई कितना वन हो गया, मतलब इसको उल्टा कर देंगे तो ये वन अपॉन वन हो जाएगा जो कि वन हो जाएगा। हेलो दोस्तों, मेरा नाम Jatin sharma है। IIT JAM MATHEMATICS में मेरा ऑल इंडिया रैंक 406 था। मैं ऑनलाइन पर्सनल लेक्चर या तो डाउट सॉल्विंग रहता है, कोई भी क्लास रहेगा, कोई भी टॉपिक रहेगा MATHEMATICS का, डिग्री का भी रहेगा तो भी चलेगा। आप मुझे कॉल या WhatsApp कर सकते हैं, ईमेल एड्रेस भी मिल दिया है। आप सब्सक्राइब कीजिए चैनल को, और ये वीडियो में अगर आपको कुछ भी डाउट रहेगा तो आप मुझे फेसबुक या instagram पे पूछ सकते हैं, मैं आपको रिप्लाई करूंगा। लिंक डिस्क्रिप्शन में है।